सी बी आई के सोर्सेस का खुलासा, तेरह जून दोपहर दो बजकर तैंतीस मिनट के बाद से Sushant Singh Rajput फोन पर Inactive हो गए थे। जी हां, एक बड़े न्यूज़ चैनल ने इस बात का खुलासा किया है और बताया है कि Sushant Singh Rajput, जिनकी डेथ की टाइमिंग को लेकर शुरू से ही काफी गड़बड़ियां चल रही है, माना जा रहा है पोस्टमार्टम रिपोर्ट में डेथ का टाइम मिसिंग है। ऐसे में अब ये और जानकारी सामने आई है कि उनकी डेथ के एक दिन पहले यानी कि तेरह जून को ही Sushant Singh Rajput फोन पर एक्टिव हो गए थे। इस रिपोर्ट में बताया गया है कि दोपहर दो से ढाई के बीच में उनकी बातचीत हुई थी। रूमी जाफरी, उदय सिंह गौरी, इन सब की आपस में कॉन्फ्रेंस कॉल हुई थी। फिल्म की नरेशन Sushant Singh Rajput तब सुन रहे थे और तब Sushant Singh Rajput बिल्कुल नॉर्मल साउंड कर रहे थे। उन्होंने काफी सवाल भी पूछे थे फिल्म को लेकर। लेकिन अब सी बी आई सोर्सेस की जो रिपोर्ट आ रही है उसमें कहा गया है कि दोपहर दो बजकर तैंतीस मिनट बाद Sushant Singh Rajput अपने फोन पर Inactive हो गए थे। उन्हें अगर कुछ मैसेजेस भी आए तो वो मैसेजेस डिलीवर तो हुए, लेकिन उन मैसेजेस को रीड नहीं किया गया। सवाल ये है कि जहां एक तरफ सी बी आई की सोर्सेस की रिपोर्ट ये कह रही है, वहीं पहले ऐसी खबरें आई थी या घर में जो लोग मौजूद थे, सिद्धार्थ पिठानी, दीपेश, नीरज, केशव, इन सभी का कहना है कि Sushant Singh Rajput ने रात को मैंगो जूस मांगा था। यानी कि घर वालों की थ्योरी अब ये जो नई खबर आई है इससे कॉन्ट्रडिक्ट कर रही है। इस नई थ्योरी के साथ सुशांत की पड़ोसन की बात भी मैच होती है। सुशांत की पड़ोसन ने कहा था कि हर रोज उनके जो रूम की लाइट्स है वो सुबह के चार बजे तक ऑन रहती थी। हम ये सोचते थे कि ये बंदा सोता कब है, लेकिन उस रात सुशांत के रूम की लाइट्स साढ़े दस बजे ही बंद हो गई। अब ऐसे में सवाल ये है कि अगर Sushant Singh Rajput ढाई बजे यानी कि दो तैंतीस के बाद में अगर अपने फोन पर एक्टिव नहीं थे तो घर में मौजूद वो चार लोग इतने कैजुअल कैसे थे? क्या इन लोगों ने भी कॉल नहीं किया? क्या कोई भी, क्या किसी ने भी पता करने की कोशिश नहीं की? क्या किसी ने उन्हें फोन नहीं करने दिया? क्या हुआ था Sushant Singh Rajput के साथ? क्या उन्हें ऐसी गहरी नींद आ गई? क्या उन्हें ऐसी कोई दवाई दी गई जिससे वो बिल्कुल सो गए इतनी देर तक? सी बी आई के सोर्स की जो रिपोर्ट है इसमें ये बात मेंशन नहीं है कि Sushant Singh Rajput ने रात को कोई कॉल्स किए थे। अब सवाल ये है कि बार बार ऐसी बातें सामने आ रही है कि Sushant Singh Rajput की डेथ तो तेरह को ही हो गई थी और घर में सबको पता था। ये जो नई थ्योरी आई है ये इससे काफी मैच कर रही है क्योंकि Sushant Singh Rajput फोन पर दिन से ही Inactive हो गए थे। एक और चीज जो शक के घेरे में डालती है वो ये कि जिस वक्त अगली मॉर्निंग Sushant Singh Rajput अपने रूम का गेट नहीं खोल रहे थे, तब सिद्धार्थ पिठानी ने बिल्डिंग से किसी वॉचमैन, किसी गार्ड की मदद नहीं ली और ना ही किसी को मदद के लिए बुलाया। उन्होंने डायरेक्ट की मेकर को बुलाया। डायरेक्ट की मेकर तक इंसान कब जाता है? पहले आस पड़ोस से पहले चाबी ढूंढी जाती है, फिर मदद ली जाती है गेट खोलने की, उसके बाद नहीं खुलता है तो गार्ड को बुलाया जाता है। सिद्धार्थ पिठानी ने गार्ड वगैरह किसी को नहीं बुलाया, उसने डायरेक्ट की मेकर को बुलाया। क्यों उसके दिमाग में ये बात आई कि ये दरवाज़ा की मेकर को ही खोलना पड़ेगा ताकि पूरा ड्रामेटिक हो जाएगा? वाकई में एक बार फिर से Sushant Singh Rajput को लेकर ये बहुत बड़ी अपडेट आई है कि वो दोपहर दो बजकर तैंतीस मिनट से ही अपने फ़ोन पर Inactive हो गए थे।